हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपको अपनी वीडियो के थुरू बताऊंगा इंडिया की टॉप एट लो मेंटेनेंस बाइक्स के बारे में तो सबसे पहले हम बात करेंगे आठवे नंबर की बाइक के बारे में तो आठवे नंबर पर है बजाज पलसर 125 यह आपको बजाज पलसर 150 जैसी ही दिखती है इसमें आपको बिजिटल इंस्टूमेंट क्लस्टर मिलता है इसमें आपको 124.4 CC का इंजन मिलता है जो आपको 11.8 BHP की पावर और 11 Nm का तॉर्क देता है अगर गेर बोक्स की बात करें तो इसमें आपको 5 स्पीड गेर बोक्स मिलते हैं जो की 10.7 BHP की पावर देता है और इसका टॉक 10.9 Nm रहता है इस गाड़ी में भी आपको 5-speed gearbox मिलता है अब बात करेंगे नंबर 6 के बारे में तो छटे नंबर पर आती है TBS Radian इस बाइक में 109.7 CC का इंजन लगा हुआ है जो की एर कोल्ट सिंगल सिलेंडर इंजन है जिसकी पावर 8.2 BHP और टॉर्क 8.7 Nm का रहता है ये गाड़ी आपको 4-speed gearbox के साथ मिलती है अब बात करेंगे नंबर 5 के बारे में तो पाँचवे नंबर पर आती है Bajaj Platina इस बाइक का इंजन 102 CC का रहता है और इसकी पावर 7.7 BHP और टॉर्क 8.34 Nm का रहता है अब बात करेंगे नंबर 4 की तो चौथे नंबर पर आती है Honda CD 110 Dream इस बाइक में 109 CC का इंजन लगा है और इसकी पावर 8.31 BHP और टॉर्क 9.09 Nm रहता है अब बात करते हैं नंबर 3 की तो तीसरे नंबर पर आती है TBS Sports इस बाइक में आपको 100 CC का इंजन मिलता है जो की 7.4 BHP की पावर और 7.5 Nm का टॉर्क देता है अब बात करते हैं दूसरे नंबर की बाइक के बारे में तो दूसरे नंबर पर आती है Bajaj C300 इस बाइक में आपको 99.27 CC का इंजन मिलता है जो 8.1 BHP की पावर और 8.05 Nm का टॉर्क देता है तो अब बात करते हैं नंबर वन लो मेंटेनेंस पाइक के बारे में तो यहाँ पर बाजी मारी है Hero Splendor Plus ने इस बाइक का इंजन 97 CC का रहता है जो की सिंगल सिलेंडर एर कूल इंजन रहता है इसके इंजन की पावर 8.2 BHP रहती है और इसका टॉर्क 8 Nm का रहता है दोस्तो इस बाइक का मेंटेन्स बहुत ही कम है इसकी सर्विस भी बहुत ही इजिली हो जाती है और इसके स्पेर पार्ट्स भी बजार में आसानी से मिलते हैं तो दोस्तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शेर में बताईए और वीडियो को लाइक एंड सेर कीजिए थैंक यू